हेलो एवरीवन, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं naveen prayas आवासीय विद्यालय में जो है क्लास नाइन्थ के लिए अनुसूचित जातियों पिछड़ा वर्ग की जो प्रवेश होना है उसके बारे में निर्देश देखने वाले हैं कि आखिर कहाँ कहाँ होने वाली है और किन बच्चों का होना है। कंप्लीट डिटेल देखेंगे कि एग्जाम पैटर्न क्या होगा। तो आप लोग वीडियो को बहुत ध्यान से और अंत तक जरूर देखना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जो ऑनलाइन है स्टार्ट कब से हो गई है, ऑनलाइन प्रारंभ जो है आपका 31 मई 2023 से हो गया, ठीक है। और ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 12 जून है। 12 जून तक आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा क्लास नाइन्थ में प्रवेश के लिए, ठीक है। फिर अगर कोई उस पर एरर हो जाती, कोई त्रुटि हो जाती है, हम या हम कुछ गलत भर लिए होते हैं फॉर्म पर, तब आपको उसको क्या कर सकते हैं, सुधार आप 13 जून से 15 जून तक कर सकते हैं। फिर परीक्षा, उसकी आपका परीक्षा लिया जाएगा, तो एग्जाम कब होगा आपका 25 जून को होगा। तो उसकी पैटर्न क्या रहेगी, किस किस सब्जेक्ट से आएगा, तो उसके बारे में कंप्लीट देखेंगे और क्या क्या शर्तें जो है आपको पूर्ण करना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखना होगा, इन चीज़ों के बारे में देखेंगे। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखेंगे, ये डेट जो है अच्छे से देख लेंगे आप लोग। आपको 12 जून तक जो है फॉर्म फिलअप कर लेना है, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं इसमें और जैसे कि देख लेते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि ये, ठीक है, कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। तो ये पाटन जिला दुर्ग पर है, ठीक है, अनुसूचित जाति के लिए, ठीक है, वो भी ये बालक आवासीय है। तो कन्या आवासीय भी दोनों है, ठीक है। ये जिला रायपुर में है, जो बालक वाला जो है पाटन दुर्ग में है और कन्या आवासीय विद्यालय जो है जिला रायपुर पर है, ठीक है। 125, 125 उनकी सीट संख्या है। उसी तरह अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए भी रायपुर में है और बिलासपुर में है। तो ये जो है यहाँ पर आप फॉर्म भर सकते हैं, यहाँ के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कंप्लीट यहाँ पर डिटेल जो दिया गया है। फिर यहाँ से देखो ये वाली चीज़ें, जैसे कि दिव्यांग विद्यार्थी है तो उनको क्या मिला जाएगा, एक आ, कहा जाए तो उनको आरक्षित सीट दिया जाएगा। तो ये यहाँ पर ऐसे दे सकते जैसे कि अनाथ बच्चे हो, विधवा माता के बच्चे हो, तो उनको क्या किया जाएगा, वहाँ पर प्राथमिकता दिया जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो शर्तें हैं, पात्रता क्या होने वाली है, कौन सी बच्चे जो है एडमिशन यहाँ पर ले सकते हैं, कौन से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पर लगभग सात है। जैसे कि देखो ये पहला, तो पहले तो आठवीं उत्तीर्ण होना ही चाहिए तभी वो नाइन्थ में प्रवेश कर सकते हैं। अगला, छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना जरूरी है। छत्तीसगढ़ के मूल निवासी तभी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि उनको एडमिशन के टाइम जो है क्या करना पड़ेगा, मूल निवासी प्रमाण पत्र, जो निवास प्रमाण पत्र होता है वो आपको संलग्न करना होगा। और जाति प्रमाण पत्र होनी चाहिए, जैसे कि आप अनुसूचित जाति मीन्स एससी हो तब, और पिछड़ा वर्ग ओबीसी हो तब आपको क्या करना पड़ेगा, उसकी जाति प्रमाण पत्र आपको शो करना पड़ेगा। और साथ ही साथ अगर विद्यार्थी को अन्य किसी विद्यालय से निष्कासित ना किया गया हो, आपको विद्यालय से निष्कासित ना किया गया हो, आपके पास टीसी होनी चाहिए, ठीक है, और मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी चिकित्सा जांच प्रमाण पत्र होनी चाहिए कि आप स्वस्थ है करके, ठीक है, मतलब आपको स्वस्थ वाली जो प्रमाण पत्र है वो शो करना होगा, और सिकल सेल जांच की भी प्रमाण पत्र आपको दिखाना पड़ेगा। तो ये जो है शर्तें सभी चीज़ को आपको पूर्ण करना होगा, और डॉक्यूमेंट नहीं होगा तो आपको फॉर्म अभी भर लेना है, फिर आपको तैयारी जो है इन सब चीज़ों का कर लेना है, ठीक है। चयन प्रक्रिया जो है जिला उस पर होगी, एग्जाम के आधार पर होगी, रैंक के अकॉर्डिंग। तो इन चीज़ों को आप लोग ध्यान से देख लेंगे। फिर यहाँ पर आपका जो कोड वगैरह है, फॉर्म भरेंगे तो कौन सा वो लेंगे, ठीक है, वो सब चीज़ है कि कौन से ज़िले में आपको एग्जाम दिला। फिर एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं, प्रश्न पैटर्न क्या रहेगी आपका, ये मेन है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, जो कक्षा आठवीं स्तर के, मतलब आपको मेनली जो है छठवीं सातवीं आठवीं के सामान्य प्रश्न ही पूछे जाएंगे, ठीक है, उन्हीं क्लास का पूछा जाएगा। देखो जिसमें विज्ञान के 20 अंक के लिए प्रश्न रहेगा, गणित का 20, सामाजिक विज्ञान के लिए 20, मानसिक योग्यता, हिंदी, अंग्रेजी इस तरीके से, और छत्तीसगढ़ी। तो इस तरीके से टोटल जो है 100 अंक के लिए आपका प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें आपको एग्जाम दिलाना है। वो ये सेम इसी पैटर्न पर विज्ञान का बीस ही क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, जिस पर बहुविकल्पी रहेगा। बहुविकल्पी होगा क्योंकि यहाँ पर नीचे देखो, यहाँ पर दिया हुआ है बहुविकल्पी प्रश्न होगा, मतलब आपको एक आंसर जो टिक करना है, आपको क्या करना पड़ेगा, ओ एम आर सीट जो होती है फिल करना पड़ेगा, ठीक है, तो ये रहेगी। फिर आवेदन भरने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आवेदन भरने की भी क्या दे दिया गया है, कंप्लीट इसको देख लेंगे क्योंकि अब बाद में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। प्रयास आवासीय विद्यालय में प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र का प्रारूप इस विज्ञप्ति के साथ संलग्न है। आवेदन पत्र में चाहिए गई जानकारी सही सही भरे, ठीक है। तो ऑनलाइन आपको आवेदन करना होगा और इसके लिए साइट जो है ऊपर में हम बता दिए हैं आप, या और बता देंगे नीचे देखो। फिर यहाँ पर देखो काउंसलिंग के समय अनिवार्य रूप से, मतलब आप एग्जाम दिलाएंगे फिर आपको काउंसलिंग भी कराना पड़ेगा, इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे। तब आपको जो डॉक्यूमेंट है वो देख लो ध्यान से, आपको जो मूल निवासी प्रमाण पत्र वो आपके पास होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, आप आठवीं पास हो मीन्स आपका जो मार्कशीट है वो आपके पास होना चाहिए, टीसी आपके पास होना चाहिए, आपका मेडिकल जांच होनी चाहिए और साथ ही साथ सिकल सेल प्रमाण पत्र। ये सब जो है मैं बोला ना कि आप लोग अभी फॉर्म भर सकते हैं, बट जब क्या होगा इसका दस्तावेज का वो होगा, ठीक है, प्रमाणीकरण होगा या काउंसलिंगकरण होगा, काउंसलिंग काउंसलिंग होगी, उस टाइम आपको ये सब चीज़ जो है शो करना होगा, तब जाके आपका एडमिशन प्रोसेस है जो कंप्लीट होगा। अगर इसमें से डॉक्यूमेंट नहीं रहेंगे तो आपका कहीं ना कहीं एडमिशन जो है कैंसिल हो सकता है। तो इसलिए आप लोग अनिवार्य रूप से इसे एग्ज़ाम के बाद जो है बनवा लेंगे, ठीक है।
फिर आगे इसमें जो भी डिटेल है ये सब चीज़ आपको पता है। तो जैसे साइट के बारे में बोल रहे थे, आपको ये वाली साइट में, में जो है जाना है, ठीक है। या आप वैसे भी किसी भी कंप्यूटर सेंटर, चॉइस सेंटर में जा कर के फॉर्म फिलअप फिलअप करवाएंगे तो आपको उन लोग ये भर के दे देंगे, ठीक है। तो ये रहा कंप्लीट डिटेल जो है। तो I hope आप लोगों को ये समझ आया होगा कि क्या-क्या करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो है लगना है। तो आप लोग जो है फॉर्म अच्छे से फिलअप करेंगे, ध्यान से करेंगे और तैयारी भी लग जाइए, ठीक है। फिर मिलते हैं आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियो में।